हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ hare matar ka nashta, जो खाने में इतना टेस्टी लगता है। अगर आप इसे एक बार ट्राई करेंगे तो आपके घर के अगर बच्चों ने इसे खा लिया तो वो आपको हफ्ते में पाँच दिन ज़रूर बनाने के लिए कहेंगे। इतना अमेजिंग होता है और बहुत ही हेल्दी ये बन के तैयार होता है। बस दो चम्मच तेल में हम इसे बना करके तैयार कर पाएंगे। बहुत ही हेल्थी भी है और टेस्टी भी है। तो बने रहिए मेरे वीडियो में लास्ट तक, वीडियो को देखिए बिना स्किप किए। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा फ्रेश मटर ले लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर है तो वो भी ले सकते हैं। तो अब हम ले लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और उसमें मटर को डाल देंगे। इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्ची। हरी मटर के क्वांटिटी के हिसाब से आप मिर्ची को कम ज़्यादा कर सकते हैं। चार लहसुन की कलियां हैं और ये आधा इंच का अदरक का टुकड़ा है। अगर आप लहसुन नहीं डालते हैं तो सिर्फ अदरक डाल दीजिएगा। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे हमारा मटर जो है ग्राइंड हो चुका है। बस इसका टेक्सचर जो है हमें ऐसा ही चाहिए, दरदरा सा। तो इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हो गया है तैयार। और अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट प्रोसेस हमें क्या करना है। तो लेंगे सेम जार और उसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप suji. suji आप मोटा या बारीक कोई भी ले सकते हैं। आधा कप मटर के लिए वन फोर्थ कप suji और वन फोर्थ कप ही हम लेंगे dahi. dahi फ्रेश होना चाहिए। क्वांटिटी का आप पूरा ख्याल रखिएगा। वन फोर कप थी हम डाल देंगे पानी। सभी चीज़ों को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, तो टेंशन की बात नहीं है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। तो अब हम इसे डायरेक्ट पोर कर देंगे मटर के ऊपर। तो सभी चीज़ों को अच्छे से निकाल लेंगे ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। तो यहाँ पे मैंने निकाल लिया और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लगे तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा जो कंसिस्टेंसी है एकदम परफेक्ट है, तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हो गया है तैयार। तो इसको रखते हैं साइड में जब तक ये थोड़ा फूल भी जाएगा। और अब हम एक तड़का सा तैयार कर लेंगे। पैन ले लिया है मैंने, उसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच के करीब कुकिंग oil डाल देंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए एक टेबल स्पून डाल देंगे हम चने का दाल। और इसे थोड़ा सा हम पकने देंगे, इसका थोड़ा कलर भी चेंज होने देंगे। इसका अच्छा सा कलर आ जाएगा तो इसमें एक क्रंचीनेस आ जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं कलर चेंज हो गया है। तो एक चम्मच हम डाल देंगे राई के दाने।
और ये भी थोड़ा सा चटक जाना चाहिए, तो ये चटक गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से टुकड़े काजू के। होगा तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा क्रंच आता है और टेस्ट भी बढ़ता है। और अब हम इसमें डाल देंगे ये करी पत्ते। पत्ते बड़े-बड़े हैं तो मैं इसे थोड़ा तोड़ लेती हूँ। तो ये सभी चीज़ें मिलके बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है और बहुत ही यूनिक इसका टेस्ट होता है। बच्चे बड़े सबको पसंद आएंगे। तो इस रेसिपी को ट्राई तो करना बनता है। तो मैंने यहाँ पे इसका तड़का तैयार कर लिया है। लास्ट में हम एक चुटकी हींग डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा तड़का तैयार हो चुका है और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। अब हम डायरेक्ट इसको डाल देंगे अपना बैटर में। तो यहाँ पे मैंने सभी तड़के को डाल दिया है और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे एक बार अच्छे से। अगर इस पॉइंट पे आपको गाढ़ी लगे बैटर तो आप इसमें एक से दो चम्मच के करीब पानी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट है तो हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया, ढेर सारा डाल देंगे। तो सभी चीज़ें बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी हैं, तो इस रेसिपी को ट्राई तो करना बनता है। तो बस हम इसे ऐसे ही मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने अप्पम मेकर लिया है। अगर आपके पास अप्पम मेकर नहीं है तो आप fry pan भी ले सकते हैं और उसमें एक छोटा-छोटा सा पोर्शन बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसमें थोड़ी-थोड़ी सी आधी आधी चम्मच के करीब तेल डाल दिया है और डाल दिया है थोड़ा सा सफ़ेद तिल। इससे एक क्रंच आएगा और टेस्ट भी लाजवाब होगा। तो लास्ट में हम डालेंगे हाफ टी स्पून इनो। ये फ्रूट इनो है, इसे ज़रूर डालिएगा। और इसे एक्टिवेट करने के लिए हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और जल्दी जल्दी से इसे मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे इसको हम लास्ट में ही डालेंगे क्योंकि ये बहुत ही जल्दी एक्टिवेट हो जाता है और अगर हम इसे देर तक रख दिए तो इसका जो फ्लफीनेस जो है वो ख़त्म भी हो सकता है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे हमारा अप्पम पैन भी गर्म हो गया है। बस हम आधा आधा चम्मच डाल देंगे इसमें, हाफ हाफ डालेंगे। इसमें इनो है तो ये फूलेगा, don't worry, लेकिन हाफ हाफ डालने का एक रीज़न है। तो पहले हम सभी में डाल देते हैं। इस पॉइंट पे अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती है और आपको हेल्पफुल लगती है तो आप मुझे हेल्प कर सकते हैं मेरे वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके। तो हाफ हाफ मैंने डाल दिया था और अब मैंने एक छोटा छोटा सा क्यूब डाल दिया है चीज़ का, जो कि हर बच्चों की फेवरेट होती है। आपके पास ना हो तो स्किप कर सकते हैं, हो तो ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसको कवर कर देंगे, थोड़ा-थोड़ा बैटर और डाल देंगे। तो बस हमने सभी बैटर को डाल दिया है और अब हम इसे ढक करके दो मिनट के लिए पका लेंगे।
तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो इसका एक अच्छा सा गोल्डन सा हमें कलर चाहिए, तो इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आ गया है। तो ऊपर से इसका एक क्रंच आ जाता है और अंदर से ये सॉफ्ट और फ्लफी होता है। तो ऐसे ही कलर चाहिए और अब हम इसे पलट लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी को पलट लिया है और इसे ढक करके दो मिनट के लिए और हम पकाएंगे। थोड़ी देर मैंने ढक लिया था, अब थोड़ा सा मैं तेल ऊपर से और डाल दे रही हूँ ताकि पीछे से भी अच्छे से पके। यानी एक अप्पम में आप एक चम्मच तेल इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरह से ये जो नाश्ता है बहुत ही हेल्दी भी बन रहा है और टेस्टी तो ये है ही। तो जैसे जैसे ये पक गया है वैसे वैसे मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। तो यहाँ पे हमारा तैयार है पूरा नाश्ता। तो ये बहुत ही लाजवाब बन के तैयार होता है। अगर आपको यकीन नहीं है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वैसे भी सीज़न में हरे मटर अब जो है सस्ते हो गए हैं, तो आप इसे बना सकते हैं, किसी स्पेशल मेहमान को भी दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अंदर से कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है और इसमें कहीं से भी आपको suji का टेस्ट नहीं मिलेगा। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब कीजिए Kitchen Hub को और बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।